Hello children, uh, let's play carrom-board. Unit 6B ये लेसन आजकल हम लोग पढ़ रहे हैं और इसमें ये चैप्टर लास्ट एक Adverb ये बच गया था जिसको आज हम लोग पूरा करेंगे। ये ग्रामर में Adverb है, इसको समझने से पहले हम लोग देख लें कि बुक में आपको क्या करने कहा गया है। तो यहाँ एक एक्टिविटी है, डू दिस एक्टिविटी, ठीक है। आप ये क्रियाकलाप करोगे, क्या है कह रहा है आप देखिए, gather in the class to celebrate one's birthday. किसी एक के जन्मदिन को मनाने का आयोजन आप लोग करो और क्लास में इकट्ठे हो। अभी तो स्कूल बंद है, लेकिन जब भी इस तरह अपने किसी फ्रेंड को के बर्थडे को सेलिब्रेट करने के लिए या आप कहीं भी अपने घर में अभी गैदर हो जाओ, एक साथ इकट्ठे हो जाओ। Act everything what is done on a birthday, और वो सारी एक्ट करो कि जो कुछ होता है बर्थडे में, जैसे लाइक कटिंग केक, केक काटना, ब्लोइंग ऑफ कैंडल्स, मोमबत्तियों को बुझाना, क्लैपिंग मतलब ताली बजाना, फिर सिंगिंग जो हैप्पी बर्थडे टू यू हम लोग सॉन्ग गाते हैं वो गाना गाइए, डांसिंग यानी कि डांस गाना कीजिए, फन कीजिए, etcetera etcetera E T C etcetera, मतलब कि इसी तरह के और भी सारे एक्ट कीजिए। Now sing the song together. अब आपको कहा जा रहा है कि ये सॉन्ग जो है आप कीजिए, गाइए, ठीक है, उस ओकेजन पे। वो क्या है, ये देखिए, आप इस सॉन्ग को गा सकते हैं। We celebrate birthday yearly yearly, we blow off the candles swiftly swiftly, we clap loudly loudly, we cut cake slowly slowly, we dance together happily happily, we sing a song cheerfully cheerfully. तो ये सॉन्ग इजी भी है, आपको याद हो जाएगा। इस तरह आप इसको पढ़ें। इसका मैं फटाक से मीनिंग बता दूं हिंदी में। वी सेलिब्रेट बर्थडे, बच्चे गा रहे हैं, डांस कर रहे हैं, और क्या गा रहे हैं कि हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, माने मना रहे हैं बर्थडे, जन्मदिन, ईयरली ईयरली, या हम लोग मनाते हैं अपना जन्मदिन ईयरली, माने साल में एक बार ही आता है, तो साल में एक बार जो कुछ आता है उसे ईयरली बोलते हैं। तो ईयरली ईयरली माने साल में एक बार या वर्ष में एक बार ये हम लोग मनाते हैं birthday. We blow off the candles, और जब बर्थडे मनाते हैं तो कैंडल्स को यानी कि मोमबत्तियों को बुझाते हैं फूंक मार के। स्विफ्टली स्विफ्टली माने जल्दी जल्दी, क्योंकि बहुत सारी कैंडल्स होते हैं, बहुत सारी मोमबत्तियाँ होती हैं, तो जल्दी से सबको फूकते हैं। स्विफ्टली स्विफ्टली माने जल्दी जल्दी। वी क्लैप, और हम लोग ताली बजाते हैं कैसे, लाउडली लाउडली माने ज़ोर ज़ोर से।
We cut cake, हम लोग केक भी काटते हैं स्लोली स्लोली, धीरे धीरे, क्योंकि अगर केक को बहुत तेज़ी से काटा जाए स्विफ्टली स्विफ्टली तो वो टूट जाएगा पूरा। तो उसे स्लोली स्लोली मतलब धीमे धीमे काटते हैं। वी डांस टुगेदर और एक दूसरे के साथ मिलकर हम लोग नृत्य करते हैं, नाचते हैं हैप्पीली हैप्पीली यानी खुशी खुशी। वी सिंग अ सॉन्ग और हम लोग साथ साथ गाते हैं चीयरफुली चीयरफुली माने खूब प्रफुल्लित होकर के। इस तरह से ये सॉन्ग का ये अर्थ है, लेकिन इस सॉन्ग के पीछे, इस सॉन्ग में जो कुछ छिपा है वो हम लोग आज देखने जा रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं, वो Adverb. Adverb जो ग्रामर का एक ये है, आप लोग जैसे नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडजेक्टिव ये सब पढ़े हो, वैसे ही एक Adverb भी होता है, ठीक है। फिलहाल आपने यहाँ पे देखा होगा, एक चीज़ ध्यान दिया होगा कि कुछ नए शब्द आपको मिले, जैसे सब में एल वाई एल वाई कुछ कॉमन चीज़ थी, जैसे yearly, swiftly, loudly, slowly, happily and cheerfully. ये ऐसे सारे शब्द हैं जिसमें लास्ट में एल वाई से एंड हुआ है सबका। तो यहाँ आपको कहा जा रहा है ऐसे ही ऐड माने ऐड माने जोड़ना, जोड़िए L Y in the following words to make an adverb. इसी तरह से कुछ वर्ड्स दिए गए हैं जिसमें प्लस ऐड माने जोड़ना, एडिशन, तो ये प्लस एल वाई, देखिए एक आपके लिए किया हुआ एल वाई जोड़ा गया, रिसेंट में एल वाई जोड़ा गया, रिसेंटली बन गया। वैसे ब्यूटीफुल है, उसमें एल वाई जोड़ेंगे हम लोग, यहाँ लिखेंगे एल, इसको आप कॉपी पे करोगे और फिर दोनों को मिला के हम लोग लिख देंगे ब्यूटीफुली, ठीक है ना, इस तरह। अब चीयरफुल, इसमें भी एल वाई लगाएँगे, एक एल ऑलरेडी है, एक एल और हमने जोड़ दिया तो डबल एल हो जाएगा, पुअर पुअरली, नीट नीटली। तो ये आपको इसी तरह के सारे वर्ड बनेंगे और ये सारे वर्ड्स जो जितने भी एल वाई वाले वर्ड्स थे ये सब Adverb कहलाते हैं। ओके बच्चों, तो यही सेंस था इस सिंग सॉन्ग को देने के पीछे कि आपको Adverb सिखाया जाए। आपने Adverb सीख लिया। अब आगे देखिए, यहाँ भी कुछ नेक्स्ट पेज में ऐसे ही दिया है करने को, underline adverb in the following sentences. यहाँ जितने भी Adverb है उसको अंडरलाइन करने कहा गया आपको। जैसे एक एग्जाम्पल बना दिया गया है, रुद्रा रन्स क्विकली। रुद्रा किसी का नाम है, वो क्विकली तेज़ी से दौड़ता है या जल्दी दौड़ता है, तो क्विकली एल वाई वाले शब्द हैं इसलिए इसको अंडरलाइन कर दिया, यानी Adverb को। ऐसे ही ढूंढ ढूंढ के आपको बाकी के करने हैं। जैसे राकेश स्पीक्स लाउडली, तो यहाँ लाउडली हो जाएगा। The turtle walks slowly, Rakesh speaks loudly मतलब राकेश ज़ोर से, बहुत ज़ोर की आवाज़ में बोलता है। The turtle walks slowly, turtle यानी कछुआ, कछुआ स्लोली चलता है मतलब धीमे चलता है, बहुत धीमा। चंचला राइट्स नाइसली, चंचला सुंदर लिखती है या अच्छे से लिखती है तो नाइसली हो जाएगा। Sangeeta has completely done her homework, Sangeeta ने अपना होमवर्क पूरा कर लिया, कम्प्लीटली होगा। और recently we have watched this movie, अभी हाल ही में हमने ये मूवी देखी है तो रिसेंटली हो जाएगा। इस तरह आपको यहाँ अंडरलाइन करने कहा गया, यही सारे Adverb थे।
इस तरह जब आपने इतने सारे वर्ड पढ़े तो आपको यही समझ में आया कि जिसका एंड एल वाई से हो वैसे सारे शब्द Adverb कहे जाते हैं। मोस्टली ऐसे ऐसा होता है, लेकिन अब आइए हम लोग इसके डेफिनेशन पहले जान लें। All the words which say something about verb, adjective and adverb, about verb, adjective and adverb are called adverb. यानी यहाँ ये डेफिनेशन है, परिभाषा है Adverb की कि Adverb किसे कहते हैं। तो Adverb उन उन शब्दों को कहते हैं जो कुछ और बतलाता है। किसके बारे में? वर्ब के बारे में। वर्ब यानी क्रिया, एडजेक्टिव यानी विशेषण और Adverb यानी क्रिया विशेषण। तो इन तीनों के बारे में कुछ और डिफाइन करता है, बताता है, वो वर्ड को Adverb कहते हैं। तो आपको जानकर आश्चर्य हो रहा होगा कि यहाँ भी Adverb, यहाँ भी। तो ऐसा होता है। Adverb जो है वो डिस्क्राइब करता है वर्ब को, यानी वर्ब की विशेषता बतलाता है, वर्ब यानी क्रियाएं, और फिर विशेषण की विशेषता भी बतलाता है और खुद क्रिया विशेषण यानी जो खुद है वो अपनी भी विशेषता बतलाता है। चलिए कैसे, वो शॉर्ट में बहुत ही ब्रीफली हम थोड़ा सा आपको बता देते हैं कि Adverb किसे कहते हैं। थोड़ा सा एग्जाम्पल से, जैसे आप यहाँ पे आइए, Adverb पढ़ने पढ़ने के लिए आपको सबसे पहले वर्ब जानना ज़रूरी होगा और एडजेक्टिव जानना ज़रूरी होगा। तो हम लोग पहले वर्ब को जान लेते हैं। जैसे मैं आपको समझा रही हूँ कि देखिए वर्ब मतलब क्रिया। अब क्रियाएं हम लोग दिन रात दिन भर करते रहते हैं, जब से जगते हैं तब से हम लोग क्रिया ही करते हैं। जैसे सोते हैं वो भी क्रियाएं हैं, क्रिया है, और जगते हैं वो भी। इसके बाद हम लोग running, playing, walking, writing, reading, laughing, sleeping, या कोई भी एक्ट कर रहे होते हैं, खेलना, प्लेइंग, जो भी सब कुछ, जंपिंग, डांसिंग, सिंगिंग, ये सारी जिस जो है वो क्रियाएं हैं। यानी जितने भी वर्क हम लोग दिन भर करते हैं वो सब कुछ क्रियाएं हैं, ठीक है। अब कह रहा है कि जैसे एग्जाम्पल इंग्लिश में अगर हम लोग बोले he runs, full stop, he runs मतलब वह दौड़ता है, ठीक है। लेकिन अब है कि हम लोग Adverb पढ़ रहे हैं, वर्ब माने क्रिया जान गए हम लोग, ये सारी क्रियाएं क्रिया कहलाती हैं। इन क्रियाओं की जो विशेषता बतलाता है उसे क्रिया विशेषण कहते हैं, Adverb कहते हैं। Adverb को कहते हैं हम लोग क्रिया विशेषण, है ना। Adverb मतलब होता है क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण, ये इसकी हिंदी है। तो क्रिया विशेषण क्या कहते हैं? एक्शन वर्ड्स जितने हैं, एक्शन वर्ड्स मतलब जितनी भी वर्ब हैं, एक्ट करने वाले वर्ब, उन सब की विशेषता बतलाता है। तो सिर्फ ही रन्स अगर हम बोलते हैं मतलब वह दौड़ता है, लेकिन अगर बोलते हैं वह कैसे दौड़ता है तो ही रन्स फास्ट माने वो तेज़ दौड़ता है, या अगर ही रन्स स्लोली तो वो फास्ट दौड़ता है या स्लो दौड़ता है, ये उसकी दौड़ने की विशेषता बतला रहा है। देखिए वह दौड़ता है, अब हम अगर क्वेश्चन करें वह कैसे दौड़ता है तो कोई उत्तर दे रहा है ही रन्स फास्ट वो बहुत तेज़ दौड़ता है। तो वो तेज़ दौड़ता है, ये तेज़ वर्ड जो है वो किसकी विशेषता बतला रहा है? दौड़ने की। और दौड़ना क्या है? क्रिया है। तो दौड़ने की जो क्रिया है उसकी विशेषता तेज वर्ड बतला रहा है कि वो कैसे दौड़ रहा है? तेज़ दौड़ रहा है। इसलिए रन यानी रन की विशेषता बतलाने वाला वर्ड ये जो है फास्ट, ये हो गया Adverb. ठीक है, तो ये तो क्रिया की जब विशेषता बतलाता है, यानी कि an adverb, an adverb can qualify a verb, मतलब एक Adverb क्या करता है, एक क्रिया विशेषण क्रिया को क्वालिफाई करता है, यानी क्रिया के गुणों को बतलाता है। तो एक Adverb क्रिया के गुणों को बतलाता है, ये हो, इसके बारे में हो गया। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट, उसी तरह से एक और एग्जाम्पल लेते हैं। She writes, वह लिखती है। वह कैसे लिखती है, उसकी लिखने की क्रिया तो ठीक है वो लिख रही है, लेकिन वो उसकी लिखने की क्रिया कैसी है? She writes nicely, वह अच्छे से लिखती है, माने सुंदर लिखती है, अच्छा लिखती है। तो यहाँ नाइसली वर्ड राइट्स की विशेषता बतला रहा है, इसकी नहीं, शी की नहीं, बल्कि राइट्स की विशेषता, उसके लिखने की क्रिया की विशेषता बतला रहा है, इसलिए नाइसली वर्ड भी Adverb हो गया। ठीक है, नेक्स्ट चलिए अब विशेषण। हमने यहाँ क्या पढ़ा कि वो वर्ब की भी विशेषता बतलाता है, एडजेक्टिव की भी। अब एडजेक्टिव क्या है वो बताती हूँ मैं। एडजेक्टिव जिसका कि हिंदी होता है विशेषण, विशेषण जो किसी की विशेषता बतलाता है। जैसे हम कहते हैं राम एक अच्छा लड़का है, तो अच्छा यानी Ram is a good boy, good उसकी अच्छाई है, उसकी गुण, उसका गुण है। लेकिन अगर कहते हैं Ram is a bad boy, तो बैड बॉय यानी कि वो बुरा लड़का है, वो भी उसका अवगुण है और वो भी विशेषण ही कहलाएगा। तो विशेषण सिर्फ अच्छे गुणों को नहीं बल्कि किसी भी तरह के गुणों को विशेषण कहते हैं। बिल्ली काली है, ये उसकी विशेषता है, और बिल्ली भूरी है, ये भी उसकी विशेषता है। तो इस तरह से विशेषण किसी भी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाता है। लेकिन Adverb हम लोग पढ़ रहे हैं, Adverb अभी हमने देखा वर्ब की विशेषता बताया या वर्ब को एक्सप्लेन किया, लेकिन विशेषण को भी Adverb एक्सप्लेन करता है। जैसे देखिए इसके बारे में है, an adverb can qualify an adjective. जिस तरह वो क्रिया की विशेषता बतलाता है या क्रिया को क्वालिफाई करता है, उसी तरह से Adverb एडजेक्टिव को भी यानी विशेषण को भी को भी आगे बढ़ाता है, उसकी विशेषता बतलाता है। जैसे एग्जाम्पल हम लेते हैं the Great Wall of China. China में एक बहुत लंबी बड़ी दीवार है, उसके बारे में कहा जा रहा है the Great Wall of China is really huge. अब ह्यूज जो वर्ड है वो है, ह्यूज माने बहुत विशाल, बहुत बड़ा। तो विशाल जो ह्यूज वर्ड है ये विशेषण है। किसकी विशेषण, किसकी विशेषता बतला रहा है? ग्रेट वॉल, इस वॉल की, चाइना के दीवार की। तो इसका हिंदी हुआ कि चाइना का जो महान दीवार है, बड़ा जो दीवार है, वो बहुत विशाल है। ठीक है, लेकिन उसके आगे वो हम लोग ऐसे भी कह सकते थे the Great Wall of China is huge, माने चाइना का, चीन की लंबी दीवार बहुत विशाल है। हम्म, चीन की दीवार बहुत विशाल है, ये कह सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक और वर्ड जुड़ गया रियली, यानी अब बन गया the Great Wall of China is really huge, माने चाइना की दीवार वास्तव में बहुत विशाल है या सही में बहुत विशाल है। तो रियली माने वास्तव में या सही में। तो इस तरह ह्यूज तो खुद अपने आप में विशाल है, मतलब बड़ा है। इसके आगे अगर रियली लगा दिया तो पता चलता हाँ सही में वो बहुत बड़ी दीवार है। तो इसको और अधिक डिफाइन ये वर्ड कर रहा है, इसलिए ये Adverb है। क्यों? क्योंकि इसने इस विशेषण को और अधिक इलेबोरेट किया। तो विशेषण की विशेषता यहाँ बतला रहा है, तो भी <clears throat> तो रियली वर्ड भी Adverb हो गया। क्या? क्योंकि यहाँ ये यूज़ को क्वालिफाई कर रहा है। दूसरा देखिए कि Adverb को, अब तीसरे नंबर पे हमने क्या देखा था कि Adverb, तीसरा हमने क्या देखा था, Adverb की वो की भी विशेषता वो बतलाता है, मैंने खुद Adverb Adverb की विशेषता बतलाता है, यानी क्रिया विशेषण क्रिया विशेषण की। तो इस इसके बारे में कहा जाता है an adverb can qualify other adverbs, माने एक Adverb वर्ड जो है वो दूसरे Adverb वर्ब की को भी क्वालिफाई करता है। जैसे एग्जाम्पल है सीता टॉक्स वेरी सॉफ्टली। अब यहाँ क्या है, सीता टॉक्स माने सीता बोलती है, हम्म, बात करती है। कैसे? सॉफ्टली, सॉफ्टली माने बहुत मधुर, मुलायम, बहुत कोमल शब्दों में। और यहाँ वेरी, उसके आगे वेरी लग गया, माने बहुत सॉफ्ट बोलती है, बहुत ही मध्यम और अच्छी आवाज़ में बोलती है। क्वाल तो यहाँ क्या है, क्वालिफाइज Adverb सॉफ्टली। यहाँ सॉफ्टली जो Adverb है, देखिए इसमें एल वाई लगा, ये ऑलरेडी Adverb है, और इसके पहले वेरी लग गया तो ये भी इसका Adverb, माने Adverb का Adverb है ये वेरी, क्योंकि वो सिर्फ सॉफ्टली नहीं बोलती है, बहुत सॉफ्टली बोलती है, वेरी सॉफ्टली। उसी तरह से दूसरा, राम वर्कड एक्सट्रीमली हार्ड, तो Ram worked extremely hard, Ram worked माने राम काम करता है, ठीक है, कैसा करता है, हार्ड माने बहुत अच्छा करता है, लेकिन एक्सट्रीमली हार्ड माने वाकई बहुत हार्ड करता है। तो यहाँ पे ये हार्ड वर्ड जो है वो Adverb है और उसकी विशेषता ये वर्ड बतला रहा है, तो ये यहाँ पे हार्ड को डिफाइन क्वालिफाई कर रहा है। इस तरह से हमने देखा कि ये चीज़ सही हो गई आपकी डेफिनेशन कि Adverb जो अब यहाँ पे इस पोएम में जितने भी Adverb आए हैं या फिर आपने जितने Adverb यहाँ बनाए हैं एल वाई लगा के और यहाँ जितना अंडरलाइन किया है उन सब के बारे में कि वो Adverb क्या था, हमने क्या सीखा, वो वर्ब की, एडजेक्टिव की और Adverb की को क्वालिफाई कर, सॉरी और डिफाइन करता है, क्वालिफाई करता है। लेकिन वर्ब, एडजेक्टिव और Adverb क्या है ये आपको पता नहीं था, जो मैंने अभी शॉर्ट में आपको बताया। अब आप थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ा रही हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अब हम लोग कुछ कुछ देखते हैं। कुछ खास नोट्स ये हैं कि adverbs are often formed by adding L Y, माने मोस्टली क्या होता है एल वाई जोड़ के, हर ऐसे शब्द जिसके अंत में एल वाई जोड़ दें तो टू एडजेक्टिव, एडजेक्टिव में एल वाई जोड़ के Adverb बनाया जाता है। मोस्टली क्या होता है एडजेक्टिव कोई वर्ड है उसमें एल वाई जोड़ देते हैं, जैसे ब्यूटीफुल एडजेक्टिव है उसमें एल वाई जोड़ दिया तो ब्यूटीफुली हो गया।
और इसी तरह से स्विफ्ट है तो स्विफ्टली हो गया। अब है कि जैसे पोलाइट है तो पोलाइटली हो गया। ये सब एडजेक्टिव है। पोलाइट माने बहुत मधुर बोलना। क्विक माने जल्दी, क्विकली हो गया। फुलिश माने मूर्ख, उससे फुलिशली हो गया, मूर्खता। जैसे राम मूर्ख है, ये उसका गुण है, विशेषण है ये, उसको फुलिशली बोल दिए। तो इस तरह एल वाई लगा के हम लोग एडजेक्टिव में Adverb बनाते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि all words that end in L Y are not adverbs. इसका ये मतलब नहीं कि जितने भी वर्ड का अंत एल वाई से होता है हम उन सबको Adverb समझ लें, ये गलती नहीं करेंगे हम लोग। सिर्फ एडजेक्टिव या में एल वाई जोड़ के ही बनता है, लेकिन सारे एल वाई वाले शब्द Adverb नहीं होते हैं, ये याद रखिएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि फ्रेंडली, फ्रेंडली में भी एल वाई लगा है लेकिन ये Adverb नहीं है। लवली, इसमें एल वाई लगा है, ये नहीं है। लोनली, इसमें भी एल वाई लगा है लेकिन ये Adverb नहीं है। खैर आप बड़े हो गए, बड़े क्लास में जाओगे तो आप ये अंतर समझ जाओगे। फिलहाल बस इतना ही, Adverb को मैंने मुझे समझाना था, बाकी ये पोएम आप याद कर लोगे। Okay, thank you.